चार साल बाद एक बार फिर टीवी पर लोट रही है सोनाली बेंद्रे कैंसर को मात देकर नई शुरुआत करने जा रही है एक्ट्रेस डांस इंडिया डांस लिटिल मस्टर्स के सीजन फाइब को जच करते आएंगी नज़र बालिविड एक्ट्रिस सोनाली बेंद्रे ने अपनी आदाकारी से सालों तक आउडियंस को एंटर्टेंड किया है अलांकि पिछले कई सालों से एक्ट्रिस परदे से दूरी बनाए रखे हुए हैं ऐसे में अब उनके चाहने वालों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है सोनाली बेंद्रे टिवी पर चार साल बाद कमबैक कर रही है चार साल पहले यानि साल 2018 में सोनाली बेंद्रे को कैंसर हुआ था जिसके बाद उन्होंने एक्टिंग की दुनिया से दूरी बना ली थी कैंसर के लाज के लिए वह न्यू यूर्क चली कहीं किमो थेरपी के कारण सोनाली बेंद्रे ने अपने सारे बाल भी खो दिये थे लेकिन अब सोनाली बेंद्रे कैंसर से उबढ़ चुकी है सोनाली कैंसर को मात देने के बाद Dance India Dance Little Masters के सीजन 5 से चलेविशन पर वापसी कर रही है बीत दुनों खबर आई थी कि इस से शो को पॉपलर बॉलिवुड कोरियोग्राफर रैमो डिसूजा और एक्ट्रेस मॉनी रॉय इस शो में जच होंगे लेकिन अब ताज़ा जानकारी के अनुसाद सोनाली बेंदर भी इस शो में शामल हो गई है और वो रैमो और मॉनी के अलावा इस शो की तीसरी जच होंगी अपनी वापसी को लेकर सोनाली ने कहा कि वह ZTV और सेट पर बच्चों के साथ वापसी करते हुए उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है एक लंबे ब्रेक के बाद ये कई मामलों में मेरे लिए Z परिवार में घर वापसी जैसा है मैं लंबे समय तक Z से जूड़ी रही हूँ जिसमें मैंने ऐसी प्रोजेक्ट्स में काम किया जो मुझे बहुत पसंद है और इसी कलाओं को सपोर्ट किया जिसके लिए मैं पैशनेट हूँ जैसा कि आप जानते हैं मैं हमेशा से डांस की बड़ी फैन रही हूँ और मैं ना सिर्फ डांस के लिए बलके इन लिटिल डांसर्स को उनका टैलेंट पेश करते हुए दिखने के लिए डी लिटिल मास्टर्स जैसे आइकॉनिक शो का हिस्सा बनने को लेकर बेहद उत्सा हित हूँ इन बच्चों को मंच पर आकर पूरे दिल से परफॉर्म करते देखना वाकई बड़ा सच्चा और दिल चुलेने वाला एहसास है सुनाली अपनी वापसी को लेकर काफी एक्साइटेड है वहीं डी डी लिटिल मास्टर्स सीजन फाइब के ओडिशन्स शुरू हो चुके हैं इसमें तीन से लेकर तेरा साल तक की उम्र के बच्चे हिस्सा लेकर अल्टिमेट लिटिल मास्टर बनने के लिए एक दूसरे से मुकाबला करेंगे बता दें कि सुनाली ने कई हिट मूवीज में काम किया है हमारा दिल आपके पास है लज्जा, कल हो ना हो और मेजर सहब जैसी कई फिल्मों में सुनाली ने काम किया है और कई अबॉर्ड्स अपने नाम किये है हलाकि ब्रेक के बाद उन्होंने टेलिविजिन पर काम करना शुरू कर दिया था जिसमें वो कई रियालिटी शोज की जाज के रोपे नजर आए कर दो कर दो कर दो किया है